हेलो दोस्तों, जैसे आपको पता है Hammurabi Tablet एक इवेंट चला रही है exploring district courts of Maharashtra, और इसी सिलसिले में आज मैं आया हूं Nandurbar district court में और मेरे साथ अभी Adv Tushar Kapadia सर हैं जो एजीपी हैं, और उनसे हम जानकारी लेंगे कि civil side Nandurbar district court में किस तरह से चलती है। तो सबसे पहले तो कपाड़िया सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमें समय दिया एजीपी होने के बावजूद। तो सबसे पहले मैं सर पूछना चाहूँगा कि जब नया दावा दाखिल होता है यहाँ पे, तो वो पूरा प्रोसेस होके ऑब्जेक्शन वगैरह ये सब कितने टाइम फ्रेम में उसको फाइनल सूट नंबर मिलता है यहाँ पे सर?
जी, दो या ढाई घंटे ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम, दो या ढाई घंटे मैक्सिमम।
ढाई घंटे।
उसके बाद अगर सूट एक बार फाइल करने के बाद में दो या ढाई घंटे के बाद में वो कोर्ट के सामने निकल जाता है, उसको नंबर लग के कोर्ट के सामने वो प्रेजेंट हो जाता है।
हम्म, अच्छा, दो या ढाई घंटे में निकल जाता है वो।
यस यस, पूरा प्रोसीजर जो है उसको ऑब्जेक्शन निकालना, अ, दो तीन टेबल पर उसका जो रजिस्ट्रेशन होता है, अलॉटमेंट होता है, कोर्ट, कोर्ट अलॉटमेंट होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
जैसे मान लो यहाँ पर चार पाँच सी जे जे डी है तो किस कोर्ट में अलॉट होगा, वो सब ऑर्डर्स होके दो ढाई घंटे मैक्सिमम तीन घंटे में वो कोर्ट के सामने निकल जाता है सूट.
हम्म, हम्म। मतलब एक किसी को अगर इंजंक्शन मूव करना है तो on the same very day it, it can be move.
Yes, on the very day. Yes yes yes, Either एक तो इंजंक्शन एक्सपार्टी इंजंक्शन पास होगा या तो फिर इशू नोटिस होगा।
हम्म, हम्म।
Depends upon the facts of the case, है ना, जो है कोर्ट।
हम्म, हम्म। अच्छा, अभी ये पूछना चाहूँगा सर कि जो इंजंक्शन एप्लीकेशन निकालते हैं आप, उसका टोटल इंजंक्शन एप्लीकेशन डिसाइड होने का अंदाज से क्या टाइम फ्रेम रहता है सर?
अंदाज तो ऐसा है सर, देखो इसमें जो सूट फाइल होता है उसकी दोनों जो पार्टीज होती है, जब नॉर्मली इंजंक्शन सूट फाइल होने के बाद में अगर वो अर्जेंट नोटिस निकलती है दो तीन दिन की अदर साइड को, वो अपीयर होते हैं या तो वो सेम डे से दाखिल करके आर्ग्यू करते हैं या तो फिर दो चार दिन की और मोहलत लेते हैं कि भाई हम सब देख के दो चार आठ दिन में आर्ग्यू करेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
Depends upon the party.
Hmm, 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 hmm.
Court तो इंजंक्शन सूट है, अर्जेंट सूट है तो एज अर्ली एज पॉसिबल उसका हेयरिंग लेने का कोशिश करती है।
करेक्ट।
तो जहाँ तक मेरा सवाल है, मेरी प्रैक्टिस का सवाल है, तो दो चार आठ दिन पंद्रह दिन में उसका हियरिंग हो जाता है ऑलमोस्ट, और फिर
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। मतलब matter is close for order उसके बाद।
हाँ हो जाता है। लेकिन ये काफ़ी ज़्यादातर पार्टी पे भी डिपेंड करता है कि वो कितना रिस्पॉन्ड करता है, उस पर भी डिपेंड होता है।
हम्म, हम्म। अच्छा, करेक्ट। सर अभी ये पूछना चाहूँगा कि जो प्रेजेंटेशन स्टाइल है दावे की, तो वो सेंटर स्टिचिंग है ऐसा कि ऊपर का टैगिंग है आपके यहाँ पे?
जी
वो
हमारे यहाँ पर वो अपर टैगिंग है वहाँ से, सेंटर स्टिचिंग नहीं है।
अच्छा, वो लाल लाल वाला वो,
जी, वो लाल वाला जो फीता होता है उसे वो उससे टाइट करके ना वो निकलता है।
हाँ हाँ, अच्छा, सेंटर स्टिचिंग वगैरह कुछ नहीं है।
नहीं है अभी सेंटर स्टिचिंग नहीं है।
अभी दूसरा एक इसी से सवाल पूछूंगा कि सर ए फोर पे फाइलिंग होना शुरू हो गया है अभी?
ऑलमोस्ट यस यस, जैसे वो डायरेक्शंस इशू हुए हैं अपर हाई कोर्ट से, तो ऑलमोस्ट ए फोर पे ही अभी शुरू हो गया बिल्कुल।
हो, हो गया है अभी ए फोर। हम्म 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 फाइल सब फाइलिंग होता है उसका।
यस यस
सर एक नंबरिंग पैटर्न के बारे में पूछना चाहूँगा आपको, और ये प्रश्न का क्या मेरा रोक है ये भी आपको क्लियर करता हूँ।
जी
सर मुंबई में अभी ऐसा हुआ है कि हाई कोर्ट में वगैरह आपको रनिंग नंबर सिस्टम आ गया है। फॉर एग्जांपल आप समझो मेरा प्लेंट है जो एक से दस तक चलता है, रनिंग नंबर एक से दस, उसके बाद आप कोई भी प्लीडिंग फाइल कर रहे हो आप, तो आप नंबरिंग करोगे ग्यारह बारह तेरह चौदह, फिर आपका जहां खत्म होगा उसके बाद मैं कुछ फॉर एग्जांपल आपने पांच पांच पेपर फाइल किए, पांच पेपर, तो ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, उसके बाद मैं कुछ फाइल करूंगा तो सोलह सत्रह अठारह, तो इसको रनिंग नंबर बोलते हैं।
जी।
इस तरह से कोई है हमारे यहाँ फाइलिंग पे, मतलब नंबरिंग का कोई चक्कर है अपने यहाँ?
नंबरिंग का जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। हम हम अपनी तरीके से अपनी ओर से जो कुछ भी ड्राफ्टिंग कोर्ट में दाखिल करते हैं, जैसा प्लेंट है, डब्ल्यू एस है, इंजंक्शन एप्लीकेशन है, तो अगर वो पाँच छः डॉक्यूमेंट्स में है तो हम उसको हमारी ओर से तो नंबरिंग करते ही है, one two three four five, बस उसके अलावा दूसरा तो कुछ नहीं है।
हम्म हम्म रनिंग नंबर्स वगैरह कुछ नहीं है।
जी नहीं, जी नहीं।
सर अभी एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि अगर कोई मैटर बोर्ड पे नहीं है, फॉर एग्जांपल दस दिन के बाद है और आपको कोई अर्जेंट एप्लीकेशन निकालना पड़ता है, तो उस मैटर को लेके उसके लिए क्या टेकन ऑन बोर्ड का एप्लीकेशन होता है, क्या होता है?
जी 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 जी। अगर कुछ तारीख से पहले अगर कुछ अर्जेंसी हो किसी पार्टी को कि चेंज सर्कमस्टेंस में या कुछ सब्सिक्वेंट डेवलपमेंट के नज़रिए से कुछ ऑर्डर्स लेना, अर्जेंट अर्जेंट ऑर्डर्स कोर्ट से लेना है, तो हम लोग भी टेकन ऑन बोर्ड का एप्लीकेशन देते हैं।
हाँ जी, अच्छा,
That matter should be taken on board today and ऐसा एप्लीकेशन देते हैं।
hmm hmm तो उसमें भी इशू नोटिस हो सकती है शायद।
हाँ, तो वो depends upon the nature of that particular application,
hmm hmm
taken on board लेके एक्स पार्टी ऑर्डर मिलता है या फिर अदर साइड को इश्यू नोटिस होता है, लेकिन टेकन ऑन बोर्ड करते हैं हम बिल्कुल।
है।
जी
एक सवाल और पूछूंगा कि जो मुंशी लोग होते हैं, मतलब काम हर प्रैक्टिसिंग एडवोकेट के पास एक उसका एक क्लर्क होता है जो डिपार्टमेंट में घूमता है।
जी
कई जगह पे मुंबई में भी हमारे पास ऐसे कुछ लोग हैं जो कोई एक एडवोकेट को अटैच नहीं है, वो इंडिपेंडेंट लोग हैं और वो अपने अपनी फ़ी चार्ज करते हैं और काम करते हैं।
जी।
तो उस तरह से कोई प्रोफेशनल यहाँ पे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ अटैच नहीं है एडवोकेट साहब को और अपना काम अलग से करते हैं।
जी। जहाँ तक मेरा मानना है, हमारे यहाँ जो अभी हमारे प्रेसिडेंट सर ने बताया पाँच छः वेंडर्स है, तो उनके लगभग तो सबके वकील ऐसे फिक्स है कि ये वकीलों का काम इनके पास देखा जाता है, वो वकीलों का काम उनके पास देखा जाता है।
हम्म हम्म।
और ऐसे बहुत से लोग आके चले भी गए, दो चार महीने के लिए यहाँ आए अपने सर्वाइवल के लिए, यहाँ पर कोर्ट में उन्होंने वेंडर का काम किया, अर्जी लिख के देना, ये लिख के देना, तो आके चले गए।
अच्छा। हाँ।
लेकिन जहाँ तक मेरा यहाँ पर जितने लोग हैं वो सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी एडवोकेट से अटैच है।
अटैच्ड है। अभी एक सर मैं सवाल पूछना चाहूँगा कि प्लीडिंग्स मतलब can suit English में फाइल हो सकता है क्या यहाँ पे? ये पहला सवाल है।
सडनली हो सकता है।
मराठी में ही करना ऐसा कंपलसरी है?
ऐसे कई एडवोकेट्स है बाहर से भी कहीं आते हैं या कोई ऐसे जो इंग्लिश में प्लेंट दाखिल करते हैं, ऐसे हैं, उनकी तादाद कम है लेकिन है जो कोई इंग्लिश में सूट फाइल होता है ऐसा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। है वैसे। ओके।
नॉर्मली हम मराठी ही प्रीफर करते हैं, महाराष्ट्र में रहते हैं और हमारा थोड़ा सा रिमोट एरिया है, जैसे हमारे प्रेसिडेंट सर ने बताया यहाँ पर ये अनुसूचित जाति जाति जो बहुल ये हमारा डिस्ट्रिक्ट है, मराठी ही प्रीफर करते हैं हम।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन कहीं बाहर गांव से आने वाले कोई वकील अगर सूट फाइल करते हैं तो वो इंग्लिश में भी कर देखे हैं मैंने, ऐसे एक दो सूट्स देखे हैं जो प्लेंट इंग्लिश में दाखिल हुआ है सर।
अच्छा। हम्म हम्म। ओके। दाखिल होती है।
जी।
अभी इससे एक कनेक्टेड सवाल में सर मेरा ऐसा है कि सपोजिंग सिविल मैटर में डिफेंडेंट ये महाराष्ट्र के बाहर का है और उसने हमारे जो वकील साहब है उनको यहाँ पे एंगेज किया हुआ है, तो कोई प्लीडिंग जो वो बनाते हैं आप हमारे वकील सर और वहाँ भेजते हैं आउट ऑफ महाराष्ट्र, फिर वो नोटराइज करके अगर कॉपी आती है तो कोर्ट उसको एज ए प्रॉपर ले लेगा रिप्लाई?
जी। एंगेज किया है। जी। जी। नॉर्मली अगर मेरे प्रैक्टिस के बारे में कहूँ तो हम हमारे जो बाहर गाँव के पक्षकार हैं, यानी जो क्लाइंट्स है, जो किसी कारणवश अगर समझो वो यहाँ पर Nandurbar आके कोर्ट अटेंड नहीं कर सकते हैं, लेकिन उनका डब्ल्यू एस फाइल करना है वगैरह, तो हम उनको पहले सलाह ये देते हैं कि आप अपने अपने वहाँ पर जो भी कोई कोर्ट है, सिविल कोर्ट है, वहाँ जा कर के हम उनको मेल से या कुरियर से डब्ल्यू एस सेंड करते हैं, उसका प्रिंट जनरेट करके आप वहाँ जाकर ओ एस के पास से एफिडेविट करके भेज दीजिएगा।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
हम उनको ये सलाह देते हैं, यही सलाह हम देते हैं उनको कि आप अपनी जो भी लोकल कोर्ट है, आप जिस सिटी में रहते हो वहाँ जा कर के आप किसी एडवोकेट की सिग्नेचर लेके फॉर आइडेंटिफिकेशन और इसको एफिडेविट कर लो और हमको भेज दीजिए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम ये सलाह देते हैं और ये प्रीफर करते हैं प्रैक्टिस हम।
अच्छा, इस तरह भी पकड़ते हैं। अभी सर मुझे ये पूछना था कि आर्ग्यूमेंट्स होते हैं क्या इंग्लिश में?
जी बिल्कुल होता है। जो अच्छी इंग्लिश जानते हैं वो इंग्लिश में आर्ग्यूमेंट्स करते हैं, जो मराठी में अच्छी तरीके से आर्ग्यूमेंट कर सकते हैं वो मराठी में भी आर्ग्यूमेंट करते हैं।
हम्म हम्म।
दोनों इंग्लिश मराठी सब होता है, सब लोग अपने अपने तरीके से, कोई इंग्लिश में करता है, कोई मराठी में करता है।
दोनों में। और अभी मैं आऊँगा सर एविडेंस रिकॉर्डिंग पे कि जैसे अभी यहाँ पे कई सारी इंटरनल डायलेक्ट्स मराठी को छोड़ के भी कई भाषा है, भिल्ली, पावरी, फिर फिर कुछ गुज्जर भाषा है, अहिरानी है, तो ये सब भी बोली जाती है काफ़ी।
जी। जी जी। जी, बहुत से हैं, बहुत से हैं। जी।
तो उस तरह का अगर कोई विटनेस कोर्ट में आता है तो फिर कैसे होता है, इंटरप्रेटर वगैरह कैसे होता है वो सब?
जी। देखिए जनरली हमारे जो भी विटनेसेस है, Civil साइड हो या क्रिमिनल साइड हो, अगर वो मराठी नहीं जानता है, पढ़ना या बोलना या लिखना नहीं जानता है, तो हम इंटरप्रेटर का हेल्प, इंटरप्रेटर की हेल्प लेके उसका एविडेंस रिकॉर्ड करते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
एक इंटरप्रेटर ये एक इंडिपेंडेंट पर्सन होता है जिसका आइदर पार्टी से कोई कंसर्न नहीं होता है, उस मैटर से कोई कंसर्न नहीं होता है, ऐसी उसको पहले ओथ भी दी जाती है, मेरा ये मैटर से कोई कंसर्न नहीं है, प्लांटिफ और डिफेंडेंट से भी मेरा कोई कंसर्न नहीं है, या फिर क्रिमिनल में कंप्लेनेंट और एक्यूज से भी मेरा कोई कंसर्न नहीं है, for want of help only.
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
फिर इस तरीके से उस इंटरप्रेटर से, इंटरप्रेटर के माध्यम से फिर वो उसका एविडेंस रिकॉर्ड किया जाता है।
तो सर ये जो इंटरप्रेटर होता है ये हमारे कोई एडवोकेट साहब भी हो सकते हैं जो कनेक्टेड नहीं है ऑब्वियसली।
जी बिल्कुल, अगर वो जूनियर एडवोकेट्स हमारे यहाँ ऐसे बहुत से हैं कुछ ऐसे कि जो अगर विटनेस जो इस कम्युनिटी के, जिस कम्युनिटी से आता है और वो जो लैंग्वेज बोलता है वो लैंग्वेज जानने वाले अगर कोई जूनियर एडवोकेट्स यहाँ पर है तो उसकी भी हेल्प हम लोग बिल्कुल लेते हैं, बिल्कुल लेते
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। लेते हैं। सर जब एविडेंस रिकॉर्ड होता है तो एविडेंस मराठी, इंग्लिश या दोनों में कैसे होता है रिकॉर्ड?
हैं। दोनों में, दोनों में रिकॉर्ड होता है, Marathi as well as English, simultaneously Marathi भी होता है और इंग्लिश भी होता है।
दोनों में record, दोनों में रिकॉर्ड। ओके। और सर फिर ऑर्डर पास होती है वो भी दोनों भाषा में होती है या एक भाषा में होती है?
नहीं, ऑर्डर जनरली जजमेंट्स ऑर्डर सब एक ही लैंग्वेज में, आइदर इंग्लिश और मराठी।
अच्छा।
अभी तो जैसे सुप्रीम कोर्ट के भी बहुत से डायरेक्शंस है कि अपनी अपनी लैंग्वेज में ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर पास करो, तो मराठी में भी होती है, इंग्लिश में भी होती है सब।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। सर इसका कनेक्टेड ऐसा है कि अंदाजन सूट जहाँ दाखिल होता है उसके बाद क्या अंदाजन टाइम फ्रेम है जिसमें वो डिस्पोज ऑफ हो जाएगा, टोटल here होके डिस्पोज ऑफ हो जाएगा?
हमारे डिस्ट्रिक्ट की अगर और Nandurbar की अगर बात की जाए तो हमारा तकाजा ऐसा है कि अगर Civil सूट फाइल होता है और वो बहुत ज़्यादा कॉन्टेस्टेड अगर नहीं है, इसमें अगर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिसिटी नहीं है, कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, तो साधारण लगभग तीन साल के अंदर डिस्पोजल हो जाना चाहिए। ऐसा हम भी क्लाइंट्स को बोलते हैं और होते भी हैं हमारे सूट्स तक।
हम्म हम्म। ओके।
कोई सूट्स ऐसे होते हैं जो काफ़ी लंबे भी चलते हैं, it depends upon the situation और लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा तीन साल में तो लगभग डिस्पोजल हो जाना चाहिए।
Correct। हम्म हम्म। ओके।
ऐसी हमारी भी कोशिश होती है, कोर्ट की भी कोशिश होती है, सब चल।
बहुत अच्छा है ये। अभी सर एक मैं स, सवाल पूछना चाहूँगा कि जो हमारे कोर्ट्स है उसमें ऐसे कोई प्राइवेट पार्टी कोर्ट और गवर्नमेंट कोर्ट ऐसा कोई बाइफर्केशन है अपने यहाँ पे?
यहाँ पर ऐसा कोई बाइफर्केशन नहीं है।
हम्म हम्म।
गवर्नमेंट्स के अगर अगर कोई सिविल डिस्प्यूट अगर फाइल्ड होता है तो उसके लिए हमारे यहाँ सीनियर डिविजन्स के कोर्ट है,
हम्म हम्म।
तो वो सीनियर अगेंस्ट गवर्नमेंट अगर कोई सूट है तो वो senior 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 division courts को अलॉट होता है, तो वहाँ पर चलता है। लेकिन ऐसा बाइफर्केशन कुछ है नहीं कि ये यहाँ पर गवर्नमेंट के अगेंस्ट ही सूट चलेंगे, यहाँ प्राइवेट ही सूट चलेंगे, यहाँ वन थर्टी एट चलेंगे, ऐसा कुछ है नहीं यहाँ पर बाइफर्केशन।
अच्छा। अच्छा, बाइफर्केशन नहीं है सर।
जी नहीं, जी नहीं।
सर हमारे कोर्ट की मॉनेटरी जूरिस्डिक्शन क्या है Nandurbar कोर्ट की, कितने तक यहाँ पे आएगा?
यानी आई
मतलब एक करोड़, जैसे बॉम्बे में अभी बॉम्बे सिटी सिविल में क्या है, एक करोड़ तक बॉम्बे सिटी सिविल में जाता है और एक करोड़ के ऊपर के सब दावे बॉम्बे हाई कोर्ट में जाते हैं।
जी। जी। अच्छा।
हाँ, उस तरह का कोई आपके यहाँ है?
हाँ, तो सीनियर डिवीज़न का लगभग फाइव करोड़ के आसपास उनका अभी जो वैल्यूएशन अभी बढ़ा है, पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन बढ़ा है, सब्जेक्ट टू करेक्शन, लेकिन पहले काफ़ी कम था।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ।
और सेशंस कोर्ट का भी जो फर्स्ट अपील होता है उसका भी जुरिस्डिक्शन कम था, वो भी अभी बढ़ाया गया है, pecuniary jurisdiction, so that उसका इफेक्ट ये हुआ कि हाई कोर्ट से काफ़ी जो फर्स्ट अपील हाई कोर्ट में हुए थे पहले for want of pecuniary jurisdiction, तो वो भी अभी सब यहाँ पर रिमांड हो गए सेशंस कोर्ट में for disposal according to law.
अच्छा, pecuniary jurisdiction वो हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म।
तो पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन अभी बढ़ा है, सीनियर डिवीज़न का भी बढ़ा है, जूनियर डिवीज़न का भी बढ़ा है और अपीलेट कोर्ट का भी बढ़ा है।
ओके। हम्म हम्म। ओके।
तो इस हिसाब से काफ़ी मैटर रिमांड भी हो गए हाई कोर्ट से यहाँ पर, जो अपील फर्स्ट अपील वहाँ दाखिल हुए थे वो, तो अभी यहाँ पर रिमांड हो गए जुरिस्डिक्शन बढ़ने के हिसाब से।
ओके। हम्म हम्म। मतलब एज ए कॉन्सिक्वेंस हमारे वकील भाइयों का काम बढ़ गया है, टू सम एक्सटेंट बढ़ गया हमारा काम।
जी जी <laughs> वैसे भी बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल।
ओके। सर अभी मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा आपसे कि जैसे कि हर जगह एक अनरिटन अंडरस्टैंडिंग होता है between the court and the bench, जहाँ जहाँ भी लोग बाहर जाते रहते हैं, तो वैसे आप लोग जब कभी तालुका जाते हो, तालुका वाले हमारे वकील भाई साहब यहाँ आते होंगे, तो ऐसा कोई एक डेज कोई ऐसा कुछ फिक्स हुआ है कि भाई ये वकील साहब बुधवार को यहाँ नहीं रहेंगे, ऐसा है?
मैं यस जी। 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 है, हमारे यहाँ भी है ऐसे काफ़ी सारे ऐसे हमारे यहाँ लॉयर्स हैं जो उनका स्पेसिफिक डे फिक्स है, जैसे फ्राइडे है, थर्सडे है, कि वे काफ़ी सालों से उस वक्त तालुका कोर्ट में जाते हैं तो वैसा कोर्ट के साथ में हमारा कोऑर्डिनेशन होता है उन वकीलों का कि हम फ्राइडे को यहाँ पर नहीं होते, हम नवापुर जाते हैं, शहादा जाते हैं, तलोदा जाते हैं, तो कोऑर्डिनेशन से ही काम चलता है हमारा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
और काफ़ी लोग बाहर से भी यहाँ पर आते हैं, तो उन हाँ तो उनका भी डे फिक्स है।
मतलब तालुका वाले
जैसे हमारे यहाँ पर क्लेम के मैटर या एक्विजिशन के जो लैंड एक्विजिशन के जो मैटर है वो ज़्यादातर बुधवार को चलते हैं, जो बाहर गाँव से वकील साहब यहाँ पर आते हैं तो उनके भी मैटर उनके उस तादाद में बुधवार को ही रखे जाते हैं और ऐसा कोऑर्डिनेशन चलता है।
ओके। अच्छा। हम्म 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 हम्म। चलता है ऐसा।
जी बिल्कुल बिल्कुल कोर्ट के
सर अभी एक सवाल मैं पूछना चाहूँगा कि, कि आपने कहा, प्रेसिडेंट सर ने भी कहा कि कई सारे अलग अलग कस्टम्स फॉलो करने वाले you know people are staying in your district, तो उसका इम्पैक्ट कोई कोर्ट के मैटर में कभी होता है कि मे not be कोई कोडिफाइड लॉ की बात नहीं कर रहा हूं मैं, लेकिन कोई ऐसी उनकी एक कस्टम है जिसको वकील साहब लोग आर्ग्यू भी करते होंगे कोर्ट में, तो ऐसा कुछ है सर?
ji. district yes. जी। जी बिल्कुल है। हमारे नवापुर तालुका में जो हमारे भाई रहते हैं, basically they belongs from the Adivasi community, तो उनके कुछ बहुत पुराने ट्रेडिशन कस्टम्स है। उस कस्टम्स के हिसाब से उनके जो कोई भी लिटिगेशन होते हैं, सिविल लिटिगेशन होते हैं, जैसे पार्टीशन सूट होता है, अ, अ, किसी उनके राइट्स के बारे में किसी कोई सूट्स होता है, तो उसमें हम उनकी उनकी जो कस्टम्स होती है वो आर्ग्यू करते हैं कोर्ट के सामने, और वो कस्टम्स काफ़ी हद तक वो एस्टेब्लिश भी हो चुका है, यानी हमारे यहाँ की कोर्ट भी उसको काफ़ी हद तक मानती है कि इनका ये कस्टम्स है, और उस कस्टम्स के हिसाब से हम उनका एविडेंस भी देते हैं उनके सूट्स में, और फिर वो एविडेंस अगर if it is found to be proved that such customs is prevails, तो फिर उस तरीके से हमको जजमेंट्स भी मिलते हैं उनके कस्टम्स के ऊपर कि ये ऐसा उनका कस्टम्स है और ये बहुत सालों से चलते आ रहा है, और उनको ऐसे भी अनकोडिफाइड हिंदू लॉ उनको एप्लीकेबल होता है, उस हिसाब से उनके कस्टम्स के हिसाब से हम एविडेंस भी देते हैं और आर्ग्यू भी करते हैं हमारे यहाँ के बहुत से वकील लोग।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। hmm hmm hmm. ओ ओके। है। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ओके।
जी बिल्कुल।
तो एक ये अलग चीज़ है जो एक्चुअल कस्टम्स के हिसाब से होती ही है।
जी। जी बिल्कुल होता है।
सर अभी ये जानना चाहूँगा कि कमर्शियल कोर्ट्स यहाँ बन चुका है, कमर्शियल एक्ट जो आया उसके तहत।
जी अभी वैसी कोई एस्टेब्लिशमेंट अभी हमारे यहाँ पर नहीं है कमर्शियल कोर्ट्स की, Nandurbar डिस्ट्रिक्ट में नहीं है हमारे।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
अदर देन सिविल कोर्ट हमारे यहाँ पर चैरिटी कमिश्नर का कोर्ट है, और अ, ये है तुम्हारा ग्राहक न्यायालय है हमारे यहाँ पर, ये दो कोर्ट्स चलते हैं सिविल कोर्ट्स के अलावा।
हम्म। कमर्शियल कोर्ट अभी तक नहीं हुआ है।
और जी नहीं जी वो वो एस्टेब्लिशमेंट नहीं है अभी हमारे।
एक लास्ट सवाल रहेगा सर कि रिट अपील के लिए आपका कौन सा बेंच है बॉम्बे हाई कोर्ट का?
जी हमारा औरंगाबाद बेंच है Nandurbar के लिए। हम जी यस जो सब रीट्स है, सेकंड अपील है, पी I L वगैरह जो कुछ भी होता है matter arising out of first appeal, वो सब औरंगाबाद बेंच में हमारे दाखिल होते हैं हमारे।
वहाँ पे आप सब रीट्स अपील सब आपके सब हम्म हम्म। अच्छा तो तुषार सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने आपका समय दिया और हमें बहुत अच्छी जानकारी दी कि civil side Nandurbar district court में किस तरह से चलती है।
जी जी शुक्रिया, thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।